इंदौर जिले में आदर्श आचार संहिता लगने के बाद जिला प्रशासन एक्शन मोड में आ चुका है। इंदौर जिला निर्वाचन अधिकारी कलेक्टर आशीष सिंह ने आज स्टैंडिंग कमेटी की बैठक में राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों को चुनावी आचार संहिता के नियमों से अवगत करवाया। देखिए ये खास रिपोर्ट। इंदौर जिले में आदर्श आचार संहिता लगने के बाद भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशों का पालन करवाने को लेकर कलेक्टर आशीष सिंह ने स्टैंडिंग कमेटी की बैठक आयोजित की। बैठक में सभी राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों को निर्वाचन आयोग के नियमों की जानकारी दी गई। बैठक में सभी को बताया गया कि बिना अनुमति के किसी भी तरह के धरना प्रदर्शन, जुलूस, रैली, आम सभा का आयोजन नहीं किया जा सकता है। वहीं सभी कार्यक्रमों की विधिवत परमिशन के लिए एकल खिड़की की व्यवस्था की जा रही है, जहां से सभी तरह की अनुमतियां ली जा सकेगी।
देखिए, चुनाव की घोषणा हो गई है, आचार संहिता प्रभावशील हो गई है और इसलिए स्टैंडिंग कमेटी की बैठक आयोजित करी गई थी, जिसमें जितने भी प्रमुख राजनीतिक दल हैं उनके प्रतिनिधि भी उपस्थित थे, हमारे इलेक्शन के सभी नोडल अधिकारी और सभी एसडीएम और एडीएम उपस्थित थे। जो आचार संहिता के मोटे मोटे नियम हैं उनकी भी जानकारी इसमें भी इसमें प्रदान करी गई है। जो आगे हम लोगों की तरफ से अपेक्षाएं हैं उनको भी रेखांकित किया गया है और कुछ जो स्टैंडिंग कमेटी के मेंबर्स की तरफ से सुझाव आए थे या कुछ ऑब्जेक्शंस आए थे उनको भी लेकर उनका रिजोल्यूशन करने के लिए टीम को निर्देशित किया गया है। हमारी टीम पूरी तरीके से तैयार है। इंदौर ज़िले में बड़े ही स्वतंत्र ढंग से और निष्पक्ष तरीके से शांतिपूर्वक चुनाव संपादित कराए। देखिए, चुनाव आयोग की मंशा हमेशा बिल्कुल स्पष्ट रहती है कि बहुत ही निष्पक्ष शांतिपूर्वक ढंग से चुनाव और जो इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइन है उनके अनुरूप होना चाहिए। जो हमारे बुक्स में लिखा हुआ है, चाहे वो हमारा आरओ मैनुअल हो या पीठासीन अधिकारी की डायरी हो या फिर जो दूसरे मैनुअल्स हैं, उनका अक्षरशः पालन लाइन बाय लाइन किया जाए, ये सभी को निर्देशित किया गया है। और अगर किसी तरीके का कहीं पर कोई कन्फ्यूजन होता है तो वो उनके द्वारा हमसे मार्गदर्शन भी लिया जा सकता है। लेकिन सभी नियम कानूनों का इलेक्शन कमीशन के जो भी गाइडलाइंस हैं उनका अक्षरशः पालन जरूरी है। अगर ज़रा सा भी कोई इसमें डिविएशन मिलता है तो बहुत कड़ी कार्रवाई हमारे द्वारा इलेक्शन कमीशन के द्वारा करी जाएगी। ये स्थिति सभी को क्लियर करी गई है।
जिला निर्वाचन अधिकारी कलेक्टर आशीष सिंह ने सभी अफसरों को जिले में शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव कराने के निर्देश दिए हैं। Bureau report, MP news, Indore.